नमस्कार, News Point में आज मैं कादम्बिनी शर्मा हूं आपके साथ। देश की दो बड़ी universities Aligarh Muslim University और Jamia Millia Islamia के अल्पसंख्यक दर्जे को लेकर विवाद बढ़ता जा रहा है। बीते दिनों मौजूदा केंद्र सरकार ने Supreme Court में UPA सरकार के उलट अपना रुख साफ करते हुए कहा था कि AMU को अल्पसंख्यक संस्थान का दर्जा नहीं दिया जा सकता और अब केंद्रीय मानव संसाधन मंत्री ने भी इस पर अपनी मुहर लगा दी है।
When you establish a university by an act of parliament, that university is secular in nature, but under the Reservation Act, it also secures the rights of Dalit children, OBC children, ST children.
केंद्रीय मानव संसाधन मंत्री की बातों से साफ है कि संसद के एक्ट से उन्नीस सौ इक्यावन में बने AMU और 1988 में बने Jamia Millia Islamia को अल्पसंख्यक संस्थान का दर्जा नहीं दिया जा सकता, जबकि अभी तक इनकी पहचान अल्पसंख्यक संस्थानों की ही रही है। दरअसल ये सारा विवाद इलाहाबाद हाईकोर्ट के एक फैसले से शुरू हुआ, जब AMU पीजी मेडिकल में मुसलमानों के लिए 50 फीसदी आरक्षण के फैसले को ये कहते हुए गैरकानूनी ठहरा दिया गया कि उन्नीस सौ सड़सठ में Supreme Court के दिए फैसले के मुताबिक AMU अल्पसंख्यक संस्थान नहीं है, क्योंकि वो संसद से पास हुए एक्ट के तहत बनाया गया। हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ Supreme Court में अपील हुई, लेकिन जहां UPA सरकार AMU को अल्पसंख्यक संस्थान मानती रही, मौजूदा मोदी सरकार का रुख बदल गया और अटॉर्नी जनरल भी AMU और जामिया को संसद के एक्ट से बनाए जाने की बात कह रहे हैं। सरकार के रुख में आए इस बदलाव पर न सिर्फ Supreme Court हैरानी जता चुका है, बल्कि अब अल्पसंख्यक समुदाय भी इसे एक तोड़ने वाला कदम करार दे रहा है।
हमारा मुल्क है, हमारा देश है, हम उससे लोगों को जोड़ कर रखने की बात करते हैं, आप तोड़ का काम करते हैं।
सवाल ये भी है कि जब सरकार दो मशहूर और पुरानी universities को लेकर अल्पसंख्यकों का भरोसा हासिल नहीं कर पा रही, तो देश भर के मदरसों के आधुनिकीकरण को लेकर कितना विश्वास हासिल कर सकती है। हालांकि सरकार अपनी तरफ से ये भरोसा दिला रही है कि संविधान के तहत अल्पसंख्यक का दर्जा पा चुके संस्थानों के हितों की रक्षा की जाएगी।
देश में हजारों Minority इंस्टीट्यूशंस हैं और उन Minority इंस्टीट्यूशंस के जो संवैधानिक अधिकार हैं, जो अधिकार हैं, उन पे किसी तरह का कोई भी उसको नुकसान नहीं होगा, वो पूरी तरह से सुरक्षित है।
और इस पर चर्चा के लिए हमारे साथ खास मेहमान इस वक्त मौजूद हैं। डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, प्रवक्ता हैं बीजेपी के। सुधांशु, जिस तरह से पहले AMU की बात हुई और अब जामिया की बात हो रही है, कहीं ना कहीं एक आ, सीधा सा संदेश ये जा रहा है कि जितने भी Minority Institutions है उनका ये दर्जा, अल्पसंख्यक का दर्जा खत्म करने की कोशिश की जा रही है।
देखिए, ये एक बहुत दुखद है, दुर्भाग्यपूर्ण है कि भारत के इन दो प्रतिष्ठित संस्थानों के बारे में एक गलत प्रकार का प्रचार किया जा रहा है। अभी आपने स्वयं अपनी कमेंट्री में बताया कि उन्नीस सौ इक्यावन में यह पार्लियामेंट के एक्ट से पारित हुआ।
हम्म।
मैं 1965 में संसद की कार्रवाई में तत्कालीन शिक्षा मंत्री एमसी छागला ने बोला कि AMU was neither established nor administered by Muslim community, so this is not a minority organisation. ये भारत सरकार के शिक्षा मंत्री का सदन के पटल पे 1965 में कहा गया है।
हम्म। ठीक है।
उन्नीस सौ सड़सठ का अजीज बादशाह केस है जिसपे सर्वोच्च न्यायालय ने किया, यानी नेहरू, शास्त्री और इंदिरा के जमाने से एक स्थापित नीति रही है।
हम्म।
पिछली UPA सरकार ने 50% आरक्षण देने का जो प्रावधान किया, अरे भाई यदि कोई केंद्रीय संस्थान है तो वह केंद्रीय व्यवस्था के अंतर्गत आरक्षण देगा। उसको लेकर जो कोर्ट में केस चल रहा था, अब आप स्वयं बताइए कि भारत सरकार क्या स्टैंड लेती है उसके ऊपर। जो कुछ पिछले निश्चित रूप से अगर पिछले 60 सालों में एक नहीं अनेक अवसरों पर सरकार सदन से लेके कोर्ट तक कोई एक स्टैंड ले चुकी है और आज यदि आप ये पलट देते हैं तो क्या भारत की संसद किसी धर्म विशेष की संस्था बना सकती?
हम्म, जो अभी तक स्टैंड था वो गलत था आपके हिसाब से? हम्म। हम्म।
नहीं। देखिए, अभी आपने एक और बात बोली, यदि हम विश्वविद्यालयों का नहीं विश्वास पा रहे हैं तो मदरसों का कैसे? यही अंतर है। मदरसे हैं Minority Institution, तेरह हजार से ऊपर हैं इस देश में।
हम्म।
भाई आप ये सोचिए, नदवातुल उलेमा लखनऊ है, दारुल उलूम देवबंद है, ये है।
अभी तक सुधांशु, सुधांशु जितने लोगों से बात हुई है, जो AMU के लोग हैं जितने भी हैं, उनसे जो बात हुई है, उनका सीधा ये कहना है कि ये एक तरह से पीछे ले जाने की कोशिश है। मुस्लिम आ, समाज में जो एजुकेशन को लेकर, शिक्षा को लेकर बैकवर्डनेस है, उसको संभालने के लिए, उनको उसी के लिए ये इंस्टीट्यूशंस बनाए गए थे। और उसके बाद जो सरकार कर रही है ना सिर्फ अविश्वास पैदा करता है बल्कि कहीं ना कहीं पिछड़ापन जो है वो बढ़ेगा।
हाँ देखिए, यहीं पर मेरा कहना है, यथार्थ इसके ठीक उलट है।
हाँ।
ये 2006 में ये UPA सरकार लाई थी।
हम्म।
देखिए, जो Minority Institution है, जैसे मैंने कहा दारुल उलूम देवबंद है, Minority Institution है, उसमें काम करें। अब अगर आप AMU जैसे इंस्टीट्यूशन को मदरसे की कैटेगरी में लाना चाह रहे हैं तो आप मुस्लिम समाज के नाम पे बने इतने बड़े संस्थान को, आपको पता पिछले दो साल में तेरह सौ करोड़ रुपया भारत सरकार की तरफ से गया है AMU के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
AMU की रैंकिंग डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट में टॉप टेन से लेकर टॉप ट्वेंटी तक है। आपको लगता है कि पचास प्रतिशत आरक्षण के बाद Minority Institution आने के बाद भारत सरकार उसको इतना पैसा दे सकती है और उसकी रैंकिंग बनी रहेगी?
हम्म। नहीं तो क्योंकि भारत सरकार पैसा दे रही है, नहीं नहीं एक मिनट, भारत सरकार अगर पैसा दे रही है, उसका प्रावधान है, तो इसका ये मतलब है कि उसका अल्पसंख्यक दर्जा खत्म कर दिया जाएगा, ये कह रहे हैं आप?
हकीकत में तो जो लोग इसका समर्थन कर रहे हैं,
ये दोनों इंटर रिलेटेड हैं।
जी नहीं, भारत सरकार किसी धार्मिक संस्था को नहीं दे सकती, चूंकि ऑन रिकॉर्ड ये कहीं भी अल्पसंख्यक नहीं है, ये एक विचार प्रतिपादित किया जा रहा है, इस कारण से समस्या है।
हम्म।
और मैं आपसे एक और बात पूछता हूं कादम्बनी जी,
यहां तक कि सुधांशु, Supreme Court ने भी हैरानगी जताई है कि अभी तक जो सेंट्रल गवर्नमेंट का स्टैंड रहा है आज आपके अटॉर्नी जनरल जाके बोल रहे हैं कि वहां पर अगर सेंट्रल एक्ट से इस तरह का अल्पसंख्यक का दर्जा दिया गया है तो वो अल्पसंख्यक का दर्जा नहीं हो सकता। कल तक यही कहा जा रहा था कि अगर सेंट्रल एक्ट से दिया गया है तो ये सही है। कहीं ना कहीं पार्लियामेंट को इसमें ये माना जा रहा है इस इस आर्ग्यूमेंट से जो अभी आपके अटॉर्नी जनरल ने दिया है कि पार्लियामेंट ये इनैक्ट कर नहीं सकती।
कादम्बनी जी, एक बार के लिए आप बात मान ले, हमारे विरोधी जो कह रहे हैं उसको हम सच मान लेते हैं।
हम्म ठीक है।
तो कल के दिन खालसा कॉलेज कहेगा 50 परसेंट सिखों का आरक्षण, स्टीफेंसन और सारे कॉन्वेंट स्कूल कहेंगे 50 परसेंट हमारा क्रिश्चियंस का आरक्षण, कल के दिन जैन इंस्टीट्यूशन कहेंगे 50 परसेंट जैनों का आरक्षण, पारसी कहेंगे 50 परसेंट पारसियों का आरक्षण।
हम्म
भाई आखिर हम भारत को कहां ले जाएंगे?
नहीं, अभी तक तो नहीं कह रहे थे ना सुधांशु।
इसीलिए चूंकि भारत सरकार का ऑफिशियल स्टैंड यह था कि ये Minority Institution जो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से बनी यूनिवर्सिटी है वो भारत की यूनिवर्सिटी है, Minority Institution के लिए अलग एक्ट है, माइनॉरिटी के तहत जाइए बनाइए, कोई आपत्ति नहीं है।
हाँ। हम्म हम्म
अब बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी कल के दिन कहेगी,
यानी मैं ये मानूं मैं ये मानूं कि अभी तक अभी तक जितने भी इस तरह से बने हुए हैं इंस्टीट्यूशंस उसमें अब सब में ये किया जाएगा।
देखिए इन सारे इंस्टीट्यूशंस में यही था, ये सारी समस्या पिछले UPA सरकार ने की, जामिया में 2011 में किया और AMU में 2006 में किया।
हम्म हम्म
तो ये समस्या तो राजनीतिक कारणों से इन्होंने उत्पन्न किया, वरना इससे पहले कहीं स्टेटस में।
नहीं तो राजनीति तो अब इसमें बढ़ रही है ना सुधांशु। अगर आप इसको जस का तस छोड़ देते तो कहीं ना कहीं एक एक्ट ऑफ गुडविल होता जो मुस्लिम समाज आपकी तरफ देखता। बहुत विश्वास है, ऐसा तो है नहीं, वो विश्वास आप पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, उसी को फिर खुद ही चोट पहुंचा रहे हैं।
देखिए यह तर्क तो बहुत ही विडंबनापूर्ण है और बड़ा ही विरोधाभासी है।
हम्म हम्म
ऐसा कैसे हो सकता है कि भारत सरकार अगर AMU को माइनॉरिटी मान लेगी तो हम AMU को अगर 1300 करोड़ देंगे तो बाकी मदरसे कहेंगे हमको क्यों नहीं दे रहे?
हम्म हम्म
क्योंकि आप अलग कैटेगरी में हैं।
हम्म
Minority Institution प्राइवेट माइनॉरिटी या किसी भी धर्म समुदाय द्वारा बनाए जाते हैं, उसी के द्वारा संचालित होते हैं। जो भारत सरकार के द्वारा बनाया गया, भारत सरकार से संचालित, भारत सरकार से वित्त पोषित, वो भारत सरकार के नियमों के तहत होगा।
हम्म हम्म
कल के दिन BHU ये नहीं कह सकती कि मेरे नाम में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है तो हम अस्सी प्रतिशत आरक्षण हिंदुओं को देंगे, ये कह सकती है क्या?
तो जो कैरेक्टर है, जो किरदार है, नहीं नहीं, जो किरदार है, फिर आप जो कह रहे हैं, फिर जो किरदार है, उस कैरेक्टर है एक इंस्टीट्यूशन का, जो अल्पसंख्यक कैरेक्टर है, वो भी खत्म हो जाएगा, हम ये मान के चले?
नहीं, ये अल्पसंख्यक कैरेक्टर शब्द की मैं व्याख्या समझना चाहता हूं।
हम्म
ये अल्पसंख्यक कैरेक्टर का मतलब क्या है?
हम्म
क्या भारत सरकार का कोई इंस्टीट्यूशन कल के दिन BHU में हिंदू है तो उसका हिंदू कैरेक्टर होना चाहिए क्या? जी नहीं। कल के दिन कोई सिख के नाम पे बनी यूनिवर्सिटी तो उसका सिख कैरेक्टर होना चाहिए। भारत सरकार की किसी यूनिवर्सिटी का कोई कैरेक्टर नहीं होता, वो सिर्फ और सिर्फ शिक्षा संस्थान होती है। हां, अगर आप धार्मिक शिक्षा देना चाहते हैं उसके लिए आपके अलग अलग धार्मिक संस्थान है। और मैं एक और कैरेक्टर की बात कहूं, जो लोग ये कह रहे हैं ना साहब ये तो मूल इस उद्देश्य से बनाई गई थी, तो आप इतिहास को बदलने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म
तो मैं पूरी विनम्रता से कहता हूं कादम्बनी जी, ये इतिहास में स्थापित सत्य है कि भारत की सारी universities Bombay, Madras, Calcutta British राज्य को मजबूत करने के लिए और ब्रिटेन के पक्ष में धारणा बनाने के लिए बनाई गई थी। तो हम क्या उसी में चलते रहे क्या?
हम्म
ऐसी बात नहीं, आजादी के बाद जो इक्यावन से लेके और 2006 तक जो सरकारों का स्टैंड रहा उसके अनुरूप हम काम कर रहे हैं वैधानिक दृष्टि से।
इसका ये मतलब है कि जो इस तरह के इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे यूपीए हो चाहे एनडीए हो, उन सब के बीच वो फुटबॉल हो गए, राजनीति के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं।
आपने बिल्कुल सही बात कही। किसने शुरुआत की उस राजनीति के लिए इस्तेमाल होने की,
नहीं, शुरुआत की तो आगे बढ़ाने की इसको क्या जरूरत है?
आगे बढ़ाने की? यदि आप किसी एक समुदाय को 50 प्रतिशत आरक्षण दे सकते हैं, बताइए संवैधानिक दृष्टि से धार्मिक आरक्षण दे सकते हैं या नहीं?
हम्म। नहीं।
आप बताइए हां या नहीं।
हम्म।
यदि नहीं तो कोई भारत सरकार का संस्थान कैसे दे देगा?
हम्म हम्म।
संवैधानिक उत्तर बताइए।
नहीं, वैसे वही, हाँ,
यदि नहीं दे सकता तो गलती की ना आपने, और इसीलिए कोर्ट में चैलेंज है और आपका इलाहाबाद हाई कोर्ट उसको क्वैश कर चुका है।
यानी कि आप नहीं नहीं एक सेकंड सुधांशु, ठीक है, आप आपका लॉजिक मैं समझ रही हूँ, आपका लॉजिक मैं समझ रही हूँ, लेकिन इसका ये मतलब आप साफ साफ बताएं कि जितने भी ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं, क्या आप जो बोल रहे हैं कि भूल सुधार इसमें किया जा रहा है, जो पहले हुआ, जो गलती हुई उसको सुधारा जा रहा है, तो जितने भी ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें यही किया जाएगा। अब ये एक स्टैंडर्ड जो पॉलिसी है, स्टैंडर्ड एक स्टैंड है सरकार का, ये मान के चलें कि जितने भी Minority Institutions इस तरह से अल्पसंख्यक का जिनको दर्जा दिया गया है उनके साथ ये होना है। अब
कोई भूल सुधार नहीं किया जा रहा है। सर्वोच्च न्यायालय में सरकार ने एक स्टैंड
आप पहले कह रहे हैं कि भूल किया, अब उसको सुधार रहे हैं, उसके बाद कह रहे हैं भूल सुधार नहीं किया जा रहा है।
नहीं, ये बताइए, ये लागू हुआ था उसके बाद स्टे हो गया था कि नहीं कोर्ट से?
हम्म। हम्म।
अब उस स्टे में भारत सरकार क्या स्टैंड ले?
हम्म।
भारत सरकार ये स्टैंड ले कि भारत सरकार के एक संस्थान में धर्म के आधार पे 50 प्रतिशत आरक्षण दिया जा सकता है।
हम्म।
अगर भारत सरकार ये स्टैंड ले भी ले तो ये कोर्ट में सस्टेन कर पाएगा, जबकि आप हाई कोर्ट में हार चुके हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये एक विशुद्ध वैधानिक पक्ष है जिसके ऊपर लोग यथार्थ से अलग जाकर केवल और केवल राजनीति करने में लगे हुए हैं।
हम्म। यानी कि आप ये मुझे बता रहे हैं कि जो लॉ है उसके वही अभी अप्लाई होगा और इस पर कोई राजनीति आप नहीं कर रहे हैं।
हम क्या राजनीति कर रहे हैं? जिन लोगों ने यह राजनीति की उन्होंने बताइए एससी, एसटी और ओबीसी उसका आरक्षण खत्म कर दिया और एक समुदाय विशेष को हम आरक्षण दे देंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
यह संभव है भारत सरकार के किसी संस्थान में?
नहीं, अभी तक तो संभव यही चल रहा था ना।
कहीं नहीं चल रहा था। वही तो जैसे ही सरकार ने लागू किया था कोर्ट में स्टे हो गया था और हाई कोर्ट उसको कैश कर चुका है।
हम्म। हम्म।
अब आप ये चाहते हैं कि
लेकिन आप मेरी बात का जवाब नहीं दे रहे हैं, बाकी बाकी जो इंस्टीट्यूशंस है उनका भी यही होना है, मैं ये पूछ रही हूँ।
भारत सरकार के किसी इंस्टीट्यूशन में ऐसा नहीं है, यह केवल इन दो संस्थानों ने किया था।
हम्म।
अन्यथा आप किसी एक इंस्टीट्यूशन को बताइए जिसने कि इस ढंग से भारत सरकार की या जो प्रदेशों की व्यवस्था है आरक्षण की उससे अलग जाके किया हो।
हम्म। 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 हम्म।
समस्या तो यहां पे उत्पन्न होती है कि जो पिछली सरकार ने, और उसमें एक और देखिए कारण क्या रहा, यही तरीका है प्रतिष्ठित संस्थानों को अल्पसंख्यक समुदाय के एक प्रकार से डिग्रेड डी स्टैंडर्ड कर देने का।
ठीक है। हम्म। हम्म।
उत्तर प्रदेश में है ना अलीगढ़, जब भारत आजाद हुआ सन सैंतालीस में उत्तर प्रदेश की ब्यूरोक्रेसी में 20 प्रतिशत मुसलमान थे, आज दो प्रतिशत नहीं रह गए।
हम्म।
क्यों हुआ यह हालत?
हम्म।
अच्छे अच्छे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को आप पकड़ पकड़ के माइनॉरिटी में लाते रहिए, उनका स्तर जो है आज के युग के अनुरूप हटकर नीचे लाते रहिए, तो उसके बाद मुस्लिम समाज के सामने भी विकास की संभावनाएं आप कम करते चले जाइए, केवल आपकी राजनीति चलती रहे।
लेकिन जो डर इससे पैदा हुआ है सुधांशु, उसका क्या करेंगे? जो एक अविश्वास का भाव पैदा हुआ है कि जो मुसलमानों के लिए बनाया गया था, जो मुसलमानों को का जो एजुकेशनल बैकवर्डनेस है उसको दूर करने के लिए बनाया गया था, उसके साथ सरकार जो है ऐसा फेरबदल कर रही है, ये जो एक मैसेज जा रहा है उसको काउंटर करने के लिए पॉलिटिकली क्या करेंगे या ग्राउंड पे एजुकेशनली क्या करेंगे आप, खासकर इन इंस्टीट्यूशंस में?
देखिए, ये मैसेज किस आधार पे, मैंने भारत के शिक्षा मंत्री का नेहरू और इंदिरा के समय का कोट किया है, it is neither established nor monitored by Muslims, so it is not a minority institution.
हम्म hmm hmm
तो ये किस तथ्य के आधार पे यह निष्कर्ष निकाल लिया गया कि यह मुसलमानों के लिए बना था?
हम्म नहीं, निष्कर्ष है तो अगर आप परसेप्शन की बात अगर बीजेपी कहती है नहीं परसेप्शन से कुछ नहीं होता, तो बीजेपी की इस बात को मैं मानने को इंक्लाइंड नहीं हूं। बीजेपी परसेप्शन इस्तेमाल करना बहुत अच्छे से जानती है, इसलिए आप भी इसकी अहमियत समझते हैं सुधांशु। इसलिए आप मुझे ये बताएं कि इस परसेप्शन अगर आपको लगता है कि यह है तो उसको काउंटर करने के लिए आप क्या कर रहे हैं?
देखिए, जब आप कोर्ट में खड़े होते हैं तो आप परसेप्शन के आधार पर नहीं चलते, आप तो नियम के अनुसार चलते हैं।
नहीं नहीं, मैं कोर्ट की बात ही नहीं कर रही हूं। आप नियम कोर्ट में ठीक है, आप अपने नियम से जा रहे हैं, आपको जो कानूनन सही लग रहा है आप वो कर रहे हैं, लेकिन राजनीतिक तौर पर इसको कैसे हैंडल करेंगे?
नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि जो शिक्षा के स्तर, शिक्षा की गुणवत्ता से जुड़ा हुआ कानूनी और वैधानिक विषय है, जो लोग इस विषय पर राजनीति कर रहे हैं, प्रश्न तो उनसे पूछिए ना कि आप क्यों हर चीज में राजनीति करना चाहते हैं। ये वही लोग हैं जिन्होंने कहा था, याद करिए उत्तर प्रदेश की सरकार ने कहा हम सुरक्षा बलों में मुस्लिमों का आरक्षण देंगे। ये वही लोग हैं जिन्होंने ये कहा कि इंडियन आर्मी में मुस्लिम हेडकाउंट होना चाहिए।
हम्म
ये वही लोग हैं जिन्होंने कहा, जिन्होंने प्राइम मिनिस्टर के रूप में UPA सरकार के प्रधानमंत्री ने कहा Muslim should have first right over the national resources of India.
हम्म
जिस प्रकार के लोगों ने जो घनघोर राजनीति की, अपराधियों को सजा हुई आतंकवाद के आरोप में, तो कहा कि ये अमुक समुदाय का है इसलिए।
चलिए, ये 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 अंतहीन है ये बहस जो है। और ये एक चीज कम से कम आपने माना कि जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो बिल्कुल राजनीति में फुटबॉल हो गए हैं, चाहे इधर से हो चाहे उधर से हो, दोनों तरफ से हो रहा है। अब देखते हैं कि इसमें अब आगे किस तरह का आप विश्वास दिला पाते हैं खासकर छात्रों को, और जो वो छात्र हैं जिनको लग रहा है कि किसी तरह से जो इकोनॉमिक जो इकोनॉमिक एजुकेशनल बैकवर्डनेस है शिक्षा से जाएगा, उसमें इनका रोल है और उसको कहीं ना कहीं डिग्रेड किया जा रहा है, तो उस विश्वास को आप अपने लिए कैसे पैदा करेंगे ये देखना बहुत जरूरी है। बहुत शुक्रिया सुधांशु, आपका वक्त हमारे पास नहीं बचा है, आगे भी इस पर चर्चा होती रहेगी और फिलहाल बहुत शुक्रिया आपका सुधांशु।